Hello and welcome my dear soul family. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी अपने घरों में खुश होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सुरक्षित होंगे। आइए शुरू करते हैं आज की रीडिंग, जिसमें हम जानेंगे क्या चल रहा है आप दोनों के बीच में, क्या चल रही है सिचुएशन, आने वाले कुछ टाइम में आप क्या उम्मीद रख सकते हैं अपने पार्टनर से। आइए शुरू करते हैं आपकी रीडिंग लेके एंजल्स का नाम। Thank you so much angels. Angels हमें बताइए इस समय वो क्या फील कर रहे हैं। एंजल्स हमें बताइए इस समय आपके पार्टनर क्या फील कर रहे हैं। हमारे पास कार्ड आ गया है सबसे पहले लेटिंग गो, एडवेंचर। एक सेकेंड, एक कार्ड हम उठा लेते हैं। उसके बाद आ गया है द मास्टर। इस समय आपके पार्टनर क्या फील कर रहे हैं, गाइडेंस। ठीक है, ओवरऑल इस सिचुएशन के बारे में मैं देख रही हूँ आप में से बहुत सारे लोग हैं जो बिल्कुल भी अच्छा फील नहीं कर रहे हैं। मुझे ऐसा लगता है आप किसी चीज़ को ना बहुत ज़्यादा लेके स्टक हैं। हो सकता है आपके करियर से रिलेटेड हो या फिर हो सकता है it is related to your partner, love life. ठीक है, लेकिन एक चीज़ मैं बता दूं कि अगर कोई चीज़ आपको पकड़ने से या फिर रखे रहने से बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दे रही है तो एंजल्स की तरफ से ये एडवाइस है कि आपको उसको एक बार छोड़ के देखना होगा। देखिए, पकड़ के रख के तो आप देख चुके हैं, लेकिन आप उसे एक बार छोड़ के देखिए। आपकी लाइफ में थोड़ा सा स्पेस बनाइए, क्योंकि आपकी लाइफ में बहुत सारा एडवेंचर जो है आपका वेट कर रहा है, लेकिन वो आपकी लाइफ में एंटर इसीलिए नहीं कर रहा है क्योंकि आपकी लाइफ में पहले से चीज़ें जो हैं इतनी ज़्यादा स्टक है, पास्ट लाइफ से लेके या फिर कोई भी चीज़ हो सकती है, वो बहुत ज़्यादा जमी हुई है कि वो आपके पास आने तक का रास्ता नहीं बना पा रही है, क्योंकि आपके पास वो रास्ता है ही नहीं, आपके लिए वो जो कमरा है वो है ही नहीं, क्योंकि उस कमरे में बहुत सारी चीज़ें जो हैं पास्ट की, वो सारा कुछ जम जम के जम जम के वो सड़ चुकी है और वो सारी चीज़ अब स्मेली हो चुकी है। आप समझ रहे हैं किसी जगह पे नालियों में भी अक्सर अगर बहुत ज़्यादा जो कचरा है वो काफ़ी टाइम तक रह जाता है तो कितना ज़्यादा वो तकलीफ़दायक होता है। जब तक उसे साफ़ नहीं करते तो वो पानी वहीं पे जमा रहता है। कुछ ऐसी सिचुएशन आपकी लाइफ में हो गई है। आप हैं अपनी लाइफ के खुद के master, you are the creator of your own destiny, लेकिन आप ये बात रियलाइज़ नहीं कर पा रहे क्योंकि आप ऐसा लग रहा है आपको कि मैं बहुत ज़्यादा स्टक हूँ, मेरा फ्यूचर बिल्कुल अंधेरे में है और आपको ऐसा लगता है कि कोई भी इंसान मुझे गाइड कर दे, एक बार मेरी बात सुन ले। तो परम पिता परमात्मा जो हैं वो आपसे ये बोलना चाहते हैं कि एंजल्स आपको गाइड करने के लिए हमेशा आपके आसपास हैं और आपको गाइडेंस के रूप में बस यही बोलना चाहते हैं कि आप चीज़ों को let go कर दीजिए। अगर कोई आपसे बात नहीं कर रहा तो प्लीज़ उसे छोड़ दीजिए। आप अपने पे ध्यान दीजिए। जो लोग आपसे बात करना चाहते हैं आप उनसे बात करिए। धीरे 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 देखिए, the beginning is always the hardest. जब आप दोनों का सेपरेशन हुआ था उस समय कितना ज़्यादा मुश्किल था आपका आगे की ओर बढ़ना, मूव ऑन करना। आप यही उम्मीद करते थे, हमेशा फ़ोन चेक करते रहते थे। ऐसा हाल अभी उनका भी है। आपके लिए मुश्किल है, उनके लिए और ज़्यादा मुश्किल है। लेकिन अगर आप दोनों में से कोई भी एक दूसरे से बात करने के लिए खुद राज़ी नहीं है तो आप एक काम कीजिए, आप अपने रास्ते अपनी लाइफ में मूव ऑन करने लग जाइए। क्योंकि जैसे ही आप आगे की ओर कदम बढ़ाएंगे, जो एडवेंचर है आपकी लाइफ का वो आना शुरू हो जाएगा। जो ब्लेसिंग्स आपके लिए हैं रखी हुई है वो अनलॉक होनी शुरू हो जाइए। उनके दिल का हाल जानते हैं। ओके, हमारे पास आ गया है lovers. Obviously they are missing you right now, जिस समय हम रीडिंग कर रहे हैं। अगर आपको इस समय या हाल फिलहाल में ऐसा लगा हो कि मुझे रीडिंग देखने का मन कर रहा है या फिर मुझे उनकी याद आ रही है, तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इसका मतलब ये है they are missing you right now. ठीक है, वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाइएगा। स्लोइंग डाउन हमारे पास है, कंडीशनिंग, ठीक है, एक कार्ड और लेंगे हम, ठीक है, कंप्लीशन हमारे पास आ गया है कंप्लीशन। देखिए मैं देख पा रही हूँ जैसा आपका हाल है, करीब करीब उससे डबल दुख, उससे डबल तनाव और ज़्यादा स्ट्रेस उनकी लाइफ में भी है। क्योंकि मैं देख पा रही हूँ कंप्लीशन उनकी लाइफ में नहीं है। देखिए पज़ल ना एक तरीके से आधा अधूरा रह गया है। वो हमेशा ना ब्लैंक सा फील करते हैं आपके साथ रहते हुए। वो हमेशा ऐसा हो सकता है बोलते हों कि you complete मी, अगर तुम्हारे बिना मैं अधूरा हूँ तो मेरा एक ऐसा पार्ट हो जो मुझसे कभी दूर हो जाए तो मैं अधूरा हो जाऊँ। तो इस टाइप की फीलिंग जो है जो उन्होंने आपके साथ एक बार शेयर भी की थी और ये कहीं ना कहीं सच होती हुई मुझे दिखाई दे रही है, क्योंकि उनकी लाइफ में ना एक सेटिस्फैक्शन नहीं है। मतलब सब कुछ हो रहा है, पैसा है, हो सकता है नई जॉब मिली हो, हो सकता है अपनी लाइफ में मूव ऑन कर रहे हो, हर तरीके की खुशी हो, लेकिन वो खुशी नहीं है, वो मज़ा नहीं है जो पहले आपके साथ आता था। स्लोइंग डाउन, लाइफ जो है इतनी फास्ट चलती जा रही है, कभी-कभी दिन बिताना जो है उनके लिए बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि पीछे की बातें जब सोचते हैं, और कभी-कभी उनके लिए उनको ऐसा लगता है कि बस सब कुछ इतना ईजी है, ठीक है कर लेंगे। लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम ना वो जब वो स्टक महसूस करते हैं तब उनको बहुत ज़्यादा आपकी याद आती है। कंडीशनिंग, हर कोई जो उनके पास आता है ना वो अपने मतलब के लिए आता है, जिससे उनको आपकी वैल्यू, आपकी याद और ज़्यादा आने लगती है। हर कोई बस ये कहता है कि भाई मेरा ये काम कर दो, बहन मेरा ये काम कर दो, तभी वो बदले में आपको कुछ समय देते हैं या फिर तभी आपको वो तवज्जो देते हैं। लेकिन देखिए इस शेर के जो हाथ हैं वो बंधे हुए हैं किसी तरीके से, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना उनके घर वालों की तरफ से उन पर इतने ज़्यादा है कि वो अपनी लव लाइफ पे क्या ही ध्यान दे।
जब भी अपने बारे में सोचने जाते हैं, हो सकता है उन्होंने कोई लोन लिया हो या फिर कुछ ऐसा हो जो उनको चुकाना हो, कोई कर्जे हों, जिसकी वजह से ना वो बहुत ज़्यादा मजबूर फील करते हैं। अपने बारे में टाइम निकालना तो दूर की बात है, जब खुद के बारे में सोचते हैं ना तो उनको ऐसा लगता है आप कैसे करें, कैसे अर्न करें, कुछ एक्स्ट्रा पैसे कैसे कमाए जाएं, क्योंकि ये जो बेड़िया है ना, मजबूरी की बेड़िया, हो सकता है कि फैमिली में कोई बीमार हो जिनका दवाई का खर्च ये सब उठाना हो, या फिर अगर ऐसा नहीं भी है तो आपके पर्सन जब आपके साथ थे, हो सकता है वो आपको सारी खुशियाँ, सारी चीज़ें, फैसिलिटीज़ ना दे पाते हों, जिसकी वजह से उनको बहुत ज़्यादा बुरा लगता हो। बाकी कपल्स को देखते हुए आपके पर्सन को भी फील होता है कि मुझे भी कभी इनको घुमाने का मन करता है, कहीं ले जाने का मन करता है, लेकिन उस चीज़ में मैं सक्षम नहीं हूँ, क्योंकि मेरे पास बहुत सारी चीज़ है, मेरे पास बहुत ज़्यादा भेड़िए हैं मेरे आसपास, जो हमेशा सांप रूपी मेरे आसपास रहते हैं और मेरा फ़ायदा उठाने की कोशिश करते हैं। बहुत कम लोग हैं जिनको मैं अपना करीबी या फिर सच्चा दोस्त या फिर मित्र या फिर भाई बंधु बोल सकूं, और ऐसी सिचुएशन में आपका भी दूर हो जाना, वो भी घर वालों की वजह से, घर वालों के प्रेशर में आके, तो उनको ये चीज़ बहुत ज़्यादा बॉदर करती है और वो बहुत ज़्यादा दुखी महसूस करते हैं। वो जानते हैं लवर्स का कार्ड यानी कि सोलमेट्स, आप दोनों सोलमेट्स हैं, वो बात ये भी जानते हैं, इसीलिए कहीं ना कहीं इतने सालों बाद भी आप दोनों एक दूसरे से पूरी तरीके से सेपरेट तो नहीं हो पाए हैं। अगर उनका कोई नाम ले, ऐसा तो नहीं है कि आपके मन में कभी जहर भर जाता है या फिर कोई गिले शिकवे आ जाते हैं, नहीं, ऐसा लगता है कि सब कुछ ठीक क्यों नहीं हो जाता, ऐसा लगता है कि इतने साल हो गए लेकिन ऐसा लगता है कि कल ही की तो बात है। कितने साल हो गए आपके सेपरेशन को, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, अपनी स्टोरी ज़रूर शेयर कीजिएगा। एक चीज़ और, जब आप साथ में थे ऐसा लगता था कि दो रोज़ फ्लावर्स एक साथ ब्लूम कर रहे हैं, दो फूल एक साथ खिल रहे हैं, दो पत्ते एक साथ नया जन्म ले रहे हैं, दो बादल आपस में एक दूसरे के साथ बहुत अच्छी तरीके से मर्ज हो रहे हैं। ऐसा लगता ही नहीं था कि दोनों कोई अलग है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं लगता था कि दोनों की लाइफ अलग है या फिर एक दूसरे से वो जुदा है, बिल्कुल भी नहीं। आइए आपके पर्सन की थोड़े और मैसेजेस देख लेते हैं, इस समय क्या महसूस कर रहे हैं। देखो, डिसिपेटिंग, अपनी उम्र से ज़्यादा वो ऐसा तनाव महसूस कर रहे हैं, उनको लग रहा है कि अब तो कुछ ठीक हो ही नहीं सकता, पता नहीं कब ठीक होगा, क्योंकि इतना समय जो बीत गया, उनका जो सब्र है ना वो भी अब जवाब देने लगा है धीरे धीरे। क्रिएशन, कभी-कभी लगता है कि बस कुछ नया क्रिएट करने की कोशिश करूं, जाऊं एक बार बात करूं, बात करके देखूं वो क्या कहते हैं, लेकिन फिर हिम्मत नहीं जुटा पाते। ग्रोथ, अपनी ग्रोथ चाहते हैं वो भी आपके साथ। वो अच्छी तरीके से जानते हैं कि अगर आप उनको फिर से मिल गए, अगर आप उनकी लाइफ में फिर से आ गए तो उनकी ग्रोथ होनी पक्की है, बिल्कुल पक्की है। फॉरगिवनेस, देखिए माफ़ी चाहते हैं, बेसिकली आपसे वो माफ़ी ही चाहते हैं, क्योंकि उनको अच्छी तरीके से पता है जो उन्होंने गलतियां की है वो माफ़ी के लायक नहीं है, और एक बार आपसे माफ़ी मिल जाए एटलीस्ट उनकी आत्मा को भी शांति मिलेगी कि जो चीज़ उन्होंने गलत की है उसकी सज़ा जो है उनको मिली, लेकिन अंत में माफ़ी ज़रूर मिली। वो ये चाहते हैं कि बस एक आप के हैं उनके लिए जो पूरी तरीके से सच्चे हैं। You always give me your honest opinion. आपके जैसे ऑनेस्टी उन्होंने बिल्कुल भी नहीं देखी। हमेशा सच बोलना, उनके सामने सच्चा पहलू रखना, कभी भी झूठ या बनावटी दुनिया में या बनावटी बातों में विश्वास ना करना, ये चीज़ें उनका दिल लूट लेती है। You care about how I feel. हमेशा उनका ध्यान रखते थे कि उनको क्या पसंद है क्या नापसंद है, हमेशा उन्हें अच्छा फील कराने की कोशिश करते थे। ये सारी चीज़ें वो याद करके आज भी बहुत ज़्यादा दुखी होते हैं। You always take the pain away. किसी भी टाइप की दिक्कत हो, किसी भी टाइप का पेन हो, आपने हमेशा वो चीज़ दूर कर दी। ये चीज़ वो याद करके बहुत ज़्यादा तड़पते हैं और बहुत ज़्यादा पछताते हैं। We can imagine a wonderful future together. हम दोनों का फ्यूचर जब हम एक साथ सोचते थे कितना मज़ा आता था। वो सारी चीज़ें जो हमने डिसाइड की थी हम साथ में करेंगे, लेकिन आज ऐसा लगता है कि वो सारी चीज़ें हमसे कितनी दूर हो गई है। आशा करती हूँ आपसे रीडिंग रेजोनेट हुई होगी। कैसी लगी आपको ये रीडिंग प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बता के ज़रूर जाइएगा। और हाँ, आप दोनों के सेपरेशन को कितना टाइम हो गया है मुझे ज़रूर बताइएगा। और हाँ, नेक्स्ट रीडिंग आपको कौन से टॉपिक पे चाहिए वो चीज़ मुझे ज़रूर बता के जाइएगा। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक करके प्यार जता के ज़रूर जाइएगा। तब तक के लिए God bless you and love you all.